है नमस्कर साथ यह आपका स्वागत आपके योटुब चैनल टेट विद रॉनिक चलिए दोस्तों जैसे कि अपने कौटर फोर रिजल की सीरीज चलिए तो उसके अंदर आज टाटा कॉफी लिमिटेट को क्वार्टर फोकर रिजल्ट आया है रिजल्ट कैसा है रिजल्ट का आउटकम कैसे निकला और आगे ट्रेडिंग सेसन कैसे रहना वाला है उन सब के बारे हम बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं है पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और बैल आगे को बजाना बिल्कुल ना भूलिए आज 26 अपरेल रात के 10 बजरे मार्केट ओफ है कल मार्केट ओपन होगी तो टाटा काफी के अंदर कैसा मुवमेंट रहने वाला आपको थोड़े में एक्स्प्लेइन कर दिया जाएगा तो प्लिस वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए तो देखिए 26 अपरेल आज की दिन इस वाट फोर का रिजल्ट आ है तो आप दे सकते हैं रिजल्ट के अंदर एक अनॉंस्मेंट देखनों मिली है दो रपे का dividend देखने को मिला है एक तरब से दो रपे का dividend देखने को मिला है एक तरब से दो रपे का dividend देखने को मिला है एक रपे की face value पर यानि 200% रिटन दे चुके company dividend के अंदर और देखें इसका result का जो outcome निकल के हैं board meeting जो director की board of meeting हो थी 3 वज़े update, 3 वज़े meeting start होई थी सामकर 6 वज़े खतम होई और अभी थोड़ दे पर इसकी update पूरी निकल के आई है तो अब result कैसा रहा और कैसे earnings रही वो थोड़ दे मैं आपको explain करता हूँ तो मैं आपको disclaimer देना चाहता हूँ कि मैं overview करता हूँ, deep analyze नहीं करता हूँ यहां से आगे trading session कैसे रहने वाला है या share तेजी होगी ग्रावट होगी वो आपको थोड़ा बहुत explain कर देता हूँ और वहां से आप अपने capital कैसे grow कर सकते हैं उसके थोड़ा बहुत target आपको दे देता हूँ मैं तो अब इनकी earnings देखते हैं किस में है, lakhs में है या करोड में वो समझते है, फिर उसके बाद यह देखे है इनकी earnings lakhs में है तो इसका थोड़ा सा simplify करने के लिए हम चली चलते है, scanner के side पर वहां से थोड़ा सा इसका overview करते है तो टाटा कॉफर लिमिटेट, NSC, BSC दोनों पर इस्टेट है कंपनी, तो आज की टेट में सा market का एप है 4,192 करोड वेगा स्टोक P इसका है 27.8 का स्टोक ROC इसका है 13.9 परसेंट का बुक बैल्यूस की 73.3 पैसे की है ROC इसका return of equity इसका 11 परसेंट का dividend कंपनी ने अभी तक दिया 0.67 परसेंट का phase value इसका 1 पैका है आप देखिए कंपनी के कैसा रा quarter फोरिजल वो समझते है तो देखिए मार्च 2022 इस quarterman की सेल हुई है 656 करोड पैके expense operation profit इनको आ है 111 करोड पैका नेट प्रॉफिट की बात करते है नेट प्रॉफिट है 47 करोड पैका अनिंग पर शेयर देखिएंगे तो यह हुआ 2.18 तो यह देखनों को मिला हमारको लास्ट क्वाटर सेल थी 626 करोड वो बढ़के हुई है 656 करोड पैके अप्रॉफिट हमारा 116 था वो घटके हुए 111 हुआ है नेट प्रॉफिट हमारा 44 था वो घटके 47 हुआ है अनिंग पर सेयर हमारा 2.37 था वो घटके 2.18 हुआ आप एक चीज़ देखिए सेल में तो बड़ा देखने हुआ मिली अनिंग पर सेयर के अंदर भी दो से तीन पर सेंट की गिरावट देखने को मिली अब लाश्ट यह सेल थी 551 करोड वो बढ़के हुए 656 करोड अप्रेशन प्रॉफिट हमारा 54 करोड था वो घटके 111 करोड हुआ नेट प्रॉफिट हमारा 43 करोड था वो घटके 41 करोड हुआ अनिंग पर सेयर हमार 2.30 था वो घटके 2.18 हुआ तो देखे एर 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 वाई सेल में तो बड़ा देखने को मिली है बट साधी साध नेट प्रॉफिट में घटत देखने को मिली और अनिंग पर सेयर के अंदर भी हमें कम आया तो इस रिजल्ट को हम खराब बोलेंगे तो अब इसके अग्षियर होल्डिंग पैटन देखेंगे तो इह देखेंगे पर मोटर के होल्डिंग से मैं सब्सक्राइब कर देखेंगे तो रिजल्ट आने से पहले से आने से पहले शेयर कें तक कैसे इंपेक्ट का वह देखते चली हम गूगल की साइट पर चुके हैं गूगल पर मैंने उपन कर रखा हैं तो रिजल्ट आने से पहले से में ढ़्यपरसेंट की तेजी देखने को मिल गई हमारे को आज की दिन में तो आज ये open होता है तो 222 पर 40 पैसे पर हाई मारे इसने 225 रुपे 25 पैसे गा लो मारे इसने 220 रुपे 50 पैसे गा 52 है इसका 254 पैसे गा 52 है इसका 124 रुपे 75 पैसे गा 5 दिन के अंदर इसने 2.24 परसे इतन दिया positive 1 मन के अंदर 14.5 परसेंट चल चुका है एक दिखा चुका है यह तो किने चार्थ साड़े चौड़ा साधीछ परसंट की दिखा चुका ज़ए श्वाइब पर जैसे ज्यादा खराब है ज्यादा खराब नहीं वह खराब है तो चार्ट पे देखते हैं चार्ट पर जोन में फसा हुआ शेव, 227 को उपर जाने को बहुत ही का हडल बनावा, 227 को उपर एक 230 का हडल बनावा है हडल बावा ब्रेक नहीं कर पा रहा है, 230 को उपर जल्दी से नहीं जा पा रहा है अब मुझे लगता है कि जबता है कि यह 213 के लेवल पर नहीं आए तो इसमें फ्रेस बैंक बिल्कुल नहीं करना अगर 213 के लेवल को होल्ड कर जातो यहां से फिर से रीबाउंड करतो तो इसमें फिर से तीजी देखने हो मिलेगी बट मुझे लगता है अगर 213 का लेवल होल्ड नहीं कर पाए तो इसके अंदर आपको 204 तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं बाकि यह 213 के अच्छी कर सपोर्ट है उस लेवल को ब्रेक नहीं कर तो फिर से रीबाउंड करेगा अगर यह गिरता है तो इसको मौका है तो आप 230 के असपस जाता है 200 के असपस जाता है तो इसमें डेफिनिटिब बाई करिए रिजल्ट के अच्छी जरूर होगी शेयर करना बट अभी आपका बाई नहीं करना यह अभी 230 के लेवल यह 214 तक भी जिकने की अच्छी करने की अच्छी आपको तो आपको क्या करना अगर आपके पास है तो होल्ड के फ्रेस बाइंग बिलकुल नहीं करना 200 तेरह पर रिबाउंड करता तो फिरसा फ्रेस बाइंग कर सकते हैं बट यह 200 के लेवल पहेगा तो इसमें फ्रेस बाइंग बिलकुल की जा सकती है आपके वीडियो को लाइक शेयर फावड करना बिलकुल नहीं थैंक यू सो मच पूर वाचिंग इस वीडियो